सन लार्ज हेड्रोन कोलाइडर वैज्यानिकों ने पहली बार तीन विदेशी कणों को देखा यूरोपिय परमाणू अनुसंधान केंद्र सर्ण ने साथ जून को कहा कि लार्ज हेड्रोन कोलाइडर के साथ काम करने वाले वैज्ञानिकों ने तीन उप परमाणू कणों की खोज की है जो पहले कभी नहीं देखे गए हैं वे करन ब्रमाण के निर्माण को जानने की कड़ी हैं सर्ण में 27 किलोमीटर लंबा लएच सी वह मशीन है जिसने हिक्स बोसोन करनों का पता लगाया जो की 13.7 अरब साल पहले बिग बैंग के बाद ब्रमाण के निर्माण के लिए महत्वपूर्ण माना जाता है अब सर्ण के वैज्ञानिकों का कहना है कि उन्होंने LHC में पाए गए नए हेड्रोन की सूची में तीन सदस्यों के जोडने से नए प्रकार के पेंटा क्वार्ख और टेटरा क्वार्ख की पहली जोड़ी देखी है वे भौतिक विदों को भेतर धंक से समझने में मदद करेंगे कि क्वार्ख मिश्रित कणों में एक साथ कैसे जोडते हैं क्वार्ग प्राथमिक कण होते हैं जो आमतोर पर दो और तीन के समुहों में मिलकर हेड्रोन बनाते हैं, जैसे प्रोटॉन और नूट्रोन जो परमाणू नाभिक बनाते हैं. लार्ज हेड्रन कोलाइडर The European Council for Nuclear Research ने 5 जून को कहा था कि 4 साल बाद लार्ज हेड्रन कोलाइडर को फिर से शुरू किया गया है. सुर्जर लेंड इस्थित सर्न के नाम से मशूर European Organization of Nuclear Research में मौजूद दुनिया के सबसे तागतवर पार्टिकल एक्सलेरेटर लार्ज हेड्रोन कोलाइडर को डार्क मेटर की तलाश में मदद के लिए खास तौर पर अपग्रेट किया गया है. इससे पहले इसने हिक्स बोसोन का पता लगाया था जो 21 वी शताबदी की सबसे बड़ी खोजों में से एक थी. इस साल हिक्स बोसोन को खोजे जाने के 10 साल पूरे हो जाएंगे. इस कर्ण और इससे जुड़े क्षेत्र के बगैर ब्रमांड में कुछ भी नहीं होता. इस मशीन का काम बिग बैंग विस्पोट से पैदा हुए ब्रमांड के बारे में जानना है. गौट पार्टिकल कहे जाने वाले हिक्स बोसोन का फिर से खोज शुरू करना है. इस मशीन को फिर से शुरू करके 13.6 खरब इलेक्ट्रोन वोल्ट जितनी ओरजान निकाली जाए जिसकी प्रथम परिकल्पना 1964 में दी गई और इसका प्रायोगिक सत्यापन 14 मार्च 2013 को किया गया. इस अविशकार को एक यादगार कहा गया क्योंकि इससे हिक्स क्षेत्र की पुष्टी हो गई. कण भौतिकी के मानक मॉडल द्वारा इसके अस्तित्तों का अनुमान लगा गया है. वर्तमान समय तक इस प्रकार के किसी भी कण के अस्तित्तों में होने का ज्यान नहीं है. हिक्स बौसोन को कणों के द्रव्यमान या भार के लिए जिम्मेदार माना जाता है. प्राया इसे अंतिम मूल भूत कण माना जाता है. इस मशीन के अंदर प्रोटोन पर उल्टी दिशा में दो उर्जा बीम डाली जाती है. इससे गौड पार्टिकल का जन्म होता है. डार्क मेटर क्या है? ब्रह्मान्ड का तीन चौथाई हिस्सा डार्क मेटर से बना है. लेकिन वेज्ञानिकों को अब भी इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है. ब्रह्मान्ड के सबसे बड़े रहस्यों में गिनी जाने वाली इस एक पहली को शायद अव्वेज्ञानिक सुलजा सकेंगे.